Hello guys, welcome back to our channel. My name is Sonam Chauhan. तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे hannah arendt के बारे में, एक ऐसे फिलोसफर जिन्होंने अपने पॉलिटिकल जो व्यूज़ उन्होंने इस तरीके से दिए कि काफ़ी सारी चीज़ों को उन्होंने सपोर्ट किया है और उनके जीवन काल के बारे में बात करेंगे। और साथ में जैसे कि हम हर फिलोसफर के स्टार्टिंग है उनकी बायोग्राफी से करते हैं कि you know that आप सभी जानते हैं कि उनका जन्म कहाँ हुआ, कैसे हुआ, इन सब के बारे में हम यहाँ पे चर्चा करेंगे। ठीक है, तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बाकी वीडियो पसंद आती है तो भाई लाइक शेयर ज़रूर कर देना, सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। और नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको काफ़ी सारे ऐसे लिंक मिल जाएंगे जिनमें कुछ सोशल मीडिया हैंडल्स के भी लिंक है, जैसे इंस्टाग्राम है और टेलीग्राम में जाकर के उनको ज्वाइन ज़रूर कर लेना, क्योंकि इसकी जो नोट्स अवेलेबल हैं हर एक लेक्चर के वो आपको मिलेंगे हमारे टेलीग्राम चैनल पर। sonam chauhan पॉलिटी के नाम से हमारा टेलीग्राम चैनल, जाकर के आप चेकआउट कर सकते हो। तो चलिए अब जो लेक्चर है उसको स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे हम इसकी बायोग्राफी के बारे में, इनकी इनका जन्म कहाँ हुआ। देखिए, hannah arendt का जो जन्म है वो चौदह अक्टूबर उन्नीस सौ छह को हनोवर यानी कि जर्मनी में हुआ था। और सबसे आसान तरीका इनको समझने का ये कि जब भी आप इनकी बायोग्राफी पढ़ें तो एक वर्ल्ड मैप को ज़रूर देखें कि जर्मनी में हनोवर कहाँ पे है, किस जगह पर, इनके लोकेशन ज़रूर चेक करें। चाहे आप इनके एज ए पिक्चर भी देख सकते हैं। तो इससे आपको पता क्या लगता है कि भाई जर्मनी में ये चीज़ें आपने देखी तो बहुत ही ज़्यादा मतलब आप इसको फिर भूलोगे नहीं। ठीक है, एक छोटा सा शॉर्ट तरीका मैंने आपको बताया, क्योंकि काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें होती है कि जब हम वेस्टर्न फिलोसफर को पढ़ रहे होते हैं तो बहुत कॉम्प्लिकेटेड सा लगता है कि यार अब इनके जो बायोग्राफी है उनको कैसे समझा जाए। ठीक है, जन्म का तो हमने देख लिया, लेकिन ये जगह कैसे है, तो इनको समझने का सबसे आसान तरीका यही है कि मैप में उस जगह को सर्च किया जाए। कि मैप में जब आप उस जगह को सर्च करेंगे तो आप देखेंगे कि जर्मनी में जैसे हनोवर में हना का जन्म हुआ तो वो जगह कहाँ पर है, तो एज ए पिक्चर ही आप जो भी चीज़ें देखते हैं तो वो काफ़ी लंबे टाइम टाइम तक आप उसको याद रख पाओगे। तो चलिए आगे की जो इन्फॉर्मेशन है वो स्टार्ट करते हैं फिर। तो नाइनटीन ट्वेंटी फोर में देखिए उन्होंने मार्क बर्ग मारबर्ग यूनिवर्सिटी, फ्रीबर्ग के अल्बर्ट लुडविक यूनिवर्सिटी और हीडलबर्ग यूनिवर्सिटी में फिलोसफी का जो स्टडी है वो कंप्लीट किया। और उन्होंने नाइनटीन ट्वेंटी एट में हीडलबर्ग में दर्शन शास्त्र में यानी कि फिलोसफी में अपनी पीएचडी को कंप्लीट किया, यानी कि जो डॉक्टरेट की उपाधि है उन्होंने वहाँ से कंप्लीट की। ठीक है, और बाकी इनकी जो लाइफ पीरियड रहा है, जो इनका टाइम रहा है, उनके उन्होंने अपने टाइम में कौन सी किताबें लिखी हैं उनके बारे में भी यहाँ पे हम चर्चा कर लेते हैं। जैसे उन्होंने अधिनायकवाद की उत्पत्ति नाइनटीन फिफ्टी वन में जो पब्लिश की गई थी, उसके बाद द ह्यूमन कंडीशंस नाइनटीन फिफ्टी एट में। और मैं थोड़ा सा बता दूँ कि इनकी जो बुक्स है, शायद अगर वेरी शॉर्ट में या फिर एमसीक्यूज़ में इनसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि आ, मतलब कोई भी ऐसा बुक्स का नाम दे देंगे और फिर आपको बाद में फिलोसफर का नाम इसमें से चूज़ करना पड़ेगा। ठीक है, बिटवीन पास्ट एंड फ्यूचर जो नाइनटीन सिक्सटी वन में पब्लिश की गई थी, ऑन रिवोल्यूशन नाइनटीन सिक्सटी थ्री, इनके सामने मैंने इनकी पब्लिश ईयर भी नोट यहाँ पे कर दिए हैं। ठीक है, मेन इन डार्क टाइम नाइनटीन सिक्सटी एट ये सारी इंपॉर्टेंट नहीं है, जो भी इंपॉर्टेंट है उसके साथ साथ मैं आपको बताती चलती हूँ। लेकिन हाँ ये है कि भाई कोई भी फिलोसफर आप पढ़ रहे हो तो आपको पता होना चाहिए उसने कौन कौन सी बुक्स लिखी है। ठीक है, और ऑन वायलेंस 1970 में इसकी पब्लिश हुई, क्राइसिस ऑफ द रिपब्लिक 1972 में। और सबसे खास जो जहाँ से क्वेश्चन डेफिनेटली बन सकता है वो ये है the life of the mind, यानी कि जो इनकी अधूरी रह गई थी, ठीक है, बाद में उनके दोस्त ने और संवाददाता ने जो उनका पब्लिशर उनको उन्होंने मिल करके इसको पब्लिश किया, इसको कंप्लीट किया। बट ये है कि अधूरी पांडुलिपि हम इसको हिंदी में बोलेंगे, देखिए अधूरी नॉर्मली आप समझ सकते हैं जो अधूरी किताब इनकी रह गई थी the life of the mind. इससे क्वेश्चन आ सकता है कि the life of the mind जो ये बुक्स है वो किसके द्वारा लिखी गई, तो आपको पता होना चाहिए hannah arendt के द्वारा, ठीक है। और इसके बाद बात करेंगे इनके कुछ पॉलिटिकल थॉट के बारे में, ह्यूमन से रिलेटेड इन्होंने क्या-क्या बातें की हैं, ठीक है। जैसे फर्स्ट पॉइंट है कि मनुष्य की मानसिक पक्षों पर सबसे ज़्यादा इन्होंने दबाव दिया है कि एक साहित्यकार होने की लिटरेचर रही है। एक किसी भी फिलोसफर को आप जब पढ़ोगे तो वो एक पॉलिटिशियन ही नहीं है, उसने पॉलिटिकल साइंस को स्टडी नहीं किया, बाकी और अदर सब्जेक्ट्स को भी उसने स्टडी किया है। और यहाँ तक कि जैसे हमने यहाँ पे पढ़ी ले कि हाइडलबर्ग यूनिवर्सिटी से उन्होंने, उन्होंने फिलोसफर, फिलोसफी में डॉक्टरेट की उपाधि अचीव की है, तो इस आधार पर वो एक लिटरेचर भी है, एक दर्शन शास्त्र भी है, ठीक है। तो उन्होंने कहा है कि आ, मतलब हम ये देखते हैं कि वो एक साहित्यकार होने की वजह से उन्होंने व्यक्ति की जो मेन, जो मेंटल लेवल है उसके हर एक पक्ष को बहुत ही गहराई से स्टडी किया है और उसको प्रायोरिटी दी है कि मनुष्य की जो इंटरनल प्रॉब्लम्स होती है हमें उन्हें समझने की ज़रूरत है, वो उसका एक अलग पर्सपेक्टिव होता है। तो इस तरह की चीज़ों को लेकर के वो काफ़ी ज़्यादा स्टडी कर रही, मतलब कर रही होती हैं अपनी किताबों में भी। जब भी आप इंडिविजुअल कभी भी इसकी किताबें पढ़ोगे इनकी तो आपको तब चीज़ें पता होंगी, ठीक है। उसके बाद दूसरा जो पॉइंट है वो है भावनाओं की भौतिक गतिविधियों में निष्ठा। एंड नेक्स्ट और इसका लास्ट पॉइंट है रोमन युग की विचारधाराओं का समर्थक। तो इन्होंने रोमन एरा की जितनी भी आइडियोलॉजी है इनको जब स्टडी किया तो देखने को मिलता है कि ये रोमन जो एरा है उसकी आइडियोलॉजी को बहुत ज़्यादा सपोर्ट करती है। रोमन काल की जो अथॉरिटी रही है, जो सिस्टम रहा है, पॉलिटिकल सिस्टम, सत्ता जो रही है, वहाँ के जो रिलीजन्स, जो वहाँ के रिचुअल्स रहे हैं, उनको मिलाकर के एक जो सामाजिक और राजनीतिक सम्मिश्रण बनाया गया था, इससे वो बहुत ही ज़्यादा प्रभावित रही और इसको वो हमेशा से ही सपोर्ट करती आ रही थी अपने जीवन में। और इसके अलावा काफ़ी सारी ऐसी बातें भी वो इसके सपोर्ट में रखती हैं। और बाकी इस चैप्टर में जानने के लिए ज़्यादा कुछ नहीं है क्योंकि ये सिर्फ एक ही पेज का चैप्टर है, ये लास्ट वाला चैप्टर था जो मैंने स्टार्टिंग से ही लिया है, क्योंकि अब मुश्किल से मुश्किल आपके पाँच छः ऐसे टॉपिक रह गए हैं। और मैं कोशिश करूँगी कि लगातार जो आपके पाँच छः टॉपिक्स है वो ए, आज और कल में इसको ख़त्म कर दूँ, ताकि आपका जो एग्ज़ाम आने वाला है, कुछ बच्चों का शायद मंडे में है और कुछ बच्चों का ट्यूसडे में है, अलग अलग यूनिवर्सिटी में अलग अलग डेट पर एग्ज़ाम है, ठीक है। मैंने स्टार्टिंग से ही आपको बताया हुआ है कि हर यूनिवर्सिटी का प्रोसेस अलग होता है, बहुत के एग्ज़ाम हो चुके हैं लेकिन कुछ के एग्ज़ाम ऐसे हैं जिनके नहीं हुए हैं।
तो उन सभी स्टूडेंट को काफ़ी ज़्यादा उनसे हेल्प मिल जाएगा। I hope उससे पहले वाले लेक्चर से भी आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिल चुकी होगी, लेकिन फिर भी अगर कोई डाउट और कोई परेशानी तो नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और ये लेक्चर आपको कैसा लगा, क्योंकि लेक्चर बहुत ही छोटा था, बहुत ही ज़्यादा छोटा था। कराने का मेरा मकसद यही था कि अगर इसे कोई क्वेश्चन आ जाता है तो ऐसा ना हो कि आपने ये पढ़ा नहीं है, ठीक है। और तो फिर भाई वीडियो पसंद आती है, लेक्चर अच्छा लगता है तो लाइक ज़रूर कर देना, इसको शेयर ज़्यादा से ज़्यादा इसको, अ, शेयर ज़रूर कर देना। और सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो please do subscribe and bell icon को प्रेस जरूर कर लेना। तो मिलते हैं नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ में नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।